हलो मैं हूँ रिखायादव और आम देख रहे हैं बोल्ड स्काई अपनी खूबसूरती को बढ़ाने के लिए महिलाएं ब्यूटी प्रोड़क्ट्स का इस्तमाल करती हैं या फिर ब्यूटी पार्लर जाती हैं जो एक खर्चीला और अधिक समय लगने वाला तरीका है पॉलूशन और अनप्रॉपर डाइट की वज़ा से महिलाओं के चहरे पर अकसर पिंपल्स निकलाते हैं स्किन की ग्लो चली जाती है और स्किन बेजान हो जाती है ऐसे में खूबसूरत स्किन पाने के लिए घरेलू तरीकों को अपनाना बहतर हुगा इन ही घरेलू तरीकों में से एक है सॉल्ट वाटर जी हाँ यानि की नमक का पानी जो की स्किन प्रॉब्रम को दूर करने में काफी हल्प करता है कैसे आईए हम बताते हैं आपको बता दे कि सॉल्ट वाटर में ओल कंट्रोलिंग प्रॉपरिटीज मौजूद होती है जो ओली स्किन से आपको छुटकारा दिलाती है ये उपाय आपकी स्किन में एक्सेस ओल प्रॉडक्शन को कंट्रोल करने में मदद करेगा आप इसे कॉटन की मदद से हर दूसरे दिन अपने चहरे पर लगाए इससे आपको ओली स्किन से छुटकारा मिलेगा नमक मिले पानी के इस्तेमाल से पिंपल की परिशानी भी खत्म हो जाती है इसे इस्तेमाल करने के लिए एक चमच नमक को आधे कप पानी में मिलाएं और कॉटन की मदद से इस पानी को अपने पिंपल्स पर 10 मिनट तक लगाएं और बाद में साफ पानी से चेहरा धोले, इस प्रोसेस को कुछ दिनों तक करें इसके अलावा जंक फूर्ड और ओली चीजों से परहेज करें आपकी पिंपल की प्रॉबलम जल्द ही सॉल्व हो जाएगी अगर आप अपने चेहरे पर ग्लो लाना चाहती हैं तो ऐसे में आप सॉल्ट वाटर का इस्तमाल कर सकती हैं इसके लिए आपको बस ओलीव ओल और सॉल्ट वाटर से बने मिक्शर का इस्तमाल करना है इसे इस्तमाल करने के लिए एक चमच सॉल्ट वाटर ले और उसमें एक चमच ओलीव ओल मिलाए फिर इस mixture को अपने चहरे पर 10 मिनट तक लगाए रखे और बाद में पानी से चहरा धोले आप इस process को हफते में 2-3 बार करें Salt water में anti-inflammatory और antibacterial properties पाई जाती है ये आपको खुजली की परशानी से रहत दिलाएगी इसे इस्तमाल करने के लिए cotton की मदद से अपने problem वाले area पर इसे लगाएं इससे खुजली ठीक हो जाएगी आईए आप जानते हैं कि कैसे बनाते हैं salt water इसे बनाने के लिए बस गुनगुने पानी में थोड़ा नमक डाले और इसे इस्तमाल करें लेकिन साथ ही कुछ सावधानी भी बड़ते अगर आपकी skin sensitive है तो इसका इस्तमाल बिलकुल भी ना करें I hope आपको ये information पसंद आई होगी ऐसे ही information और tips के लिए देखते रहें bold sky और हमें like और subscribe जरूर करें